हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, bpsc post detail के अंतर्गत आज मैं मोटर वाहन निरीक्षक अर्थात MVI के बारे में पूरे विस्तार से बताने वाला हूं। MVI की posting, उनकी सैलरी, Work profile और प्रमोशन के बारे में इस वीडियो में पूरे विस्तार से बताने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए जानते हैं MVI के बारे में। तो दोस्तों, आपको बताते चले कि motor vehicle inspector जो होते हैं वो उनका योगदान जो होता है, नियुक्ति जो होता है वो bpsc के द्वारा होता है। bpsc इनकी नियुक्ति करती है और परिवहन विभाग के अंतर्गत ये अपना योगदान देते हैं। ठीक है, ये अपना योगदान जिला स्तर पर देते हैं। जिला स्तर के जो डीटीओ कार्यालय होते हैं वहाँ पे ये योगदान देते हैं और ये स्टेट कैडर होते हैं। ठीक है, स्टेट कैडर वैसे कैडर को कहा जाता है जिसका transfer posting all over Bihar में कहीं भी हो सकता है, होम डिस्ट्रिक्ट में ट्रांसफर posting नहीं होती है। तो मोटर व्हीकल एक स्टेट कैडर है, motor vehicle inspector का जो पद है वो स्टेट कैडर है और इनकी ऑल ओवर बिहार में कहीं भी ट्रांसफर posting हो सकती है, जबकि नियुक्ति जिला कार्यालय में होता है। पद, पदस्थापन जो होता है वो जिला कार्यालय में होता है और नियुक्ति परिवहन विभाग के अंतर्गत होता है। तो अब हम लोग जानते हैं कि इनके क्या कार्य है। तो ये जो motor vehicle inspector जो होते हैं MVI, ये MVI डीटीओ के अंतर्गत काम करते हैं। ठीक है, जिला में जो डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिस होते हैं ऑफिसर, तो उन्हीं के अंदर ये काम करते हैं। और डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर के अंतर्गत काम करने वाले दो तरह के विंग होते हैं, एक इन्फोर्समेंट विंग होते हैं और एक टेक्निकल विंग्स होते हैं। ठीक है, एक टेक्निकल कैडर होता है और एक इन्फोर्समेंट कैडर होता है। तो इन्फोर्समेंट कैडर के अंतर्गत ईएसआई होता है, इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो डेफिनेट रूप से देखिए, आपको काफ़ी लाभ होगा, आप ईएसआई के बारे में अच्छी तरह समझ जाएंगे। तो ईएसआई के बारे में मैंने बता दिया है कि इनका क्या कार्य है और कैसे कैसे इनके सारे फैसिलिटीज वगैरह सबके बारे में मैंने बताया। आज मैं MVI के बारे में बता रहा हूँ। तो MVI क्या है, एक टेक्निकल कैडर है, टेक्निकल विंग्स है किसके, डीटीओ के, और ये टेक्निकल सपोर्ट प्रदान करते हैं डीटीओ को। ठीक है, तो अब हम लोग टेक्निकल सपोर्ट में ये क्या-क्या कर सकते हैं। ये provide technical support in inspection of vehicle. Vehicle कोई भी व्हीकल होता है, जो गाड़ियां होती है, उनके इंस्पेक्शन में ये मदद करते हैं। क्योंकि ईएसआई और MVI दोनों जो होता है वो इंस्पेक्टर कैटेगरी का एक पद है। ठीक है, तो इनका काम ही है इंस्पेक्शन करना। तो इन इंस्पेक्शन करते हैं किसका, व्हीकल फिटनेस, गाड़ी के फिटनेस का जांच करते हैं, ये गाड़ी के प्रदूषण वगैरह ये सब का जांच करते हैं। तो फिटनेस का जांच की जिम्मेदारी नहीं होता है। और limitation of speed in vehicle, इन तो लिमिटेशन ऑफ स्पीड जो होता है, जैसे आप कहीं कहीं देखते होंगे रोड साइड में लिखा होता है 40 किलोमीटर, कहीं कहीं 80 किलोमीटर लिखा रहता है, तो ये स्पीड लिखा रहता है कि आप इतने स्पीड से यहाँ गाड़ी चला सकते हैं। तो ये स्पीडोमीटर के द्वारा ये जानते हैं कि कौन सी गाड़ी लिमिट से अधिक तेज चलाई जा रही है और उसका फाइन कर सकते हैं ये, ठीक है। तो ये टेक्निकल विंग्स है, टेक्निकल सपोर्ट प्रदान करते हैं। साथ ही डीटीओ कार्यालय से या फिर डीटीओ जो इनको समय समय पर जो ऑफिसर्स होते हैं, इनके बड़े पदाधिकारी जो होते हैं, जो समय समय पर इनको कार्य सौंपते हैं, उन सभी कार्यों का निष्पादन भी ये करते हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये टेक्निकल सपोर्ट के लिए जाने जाते हैं MVI. अब इनके सैलरी की बात कर ले तो सेवेंथ पे के अनुसार, ठीक है, इनको लेवल सिक्स के अंतर्गत रखा गया है। सिक्स पे में बयालीस सौ ग्रेड पे के अंतर्गत इनका पद है और लेवल सेवन, लेवल सिक्स है इनका सेवेंथ पे कमीशन के अनुसार, मतलब सातवें बे, बे, पे कमीशन में इनको छठे लेवल पर रखा गया और इनका बेसिक सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ होता है। इसके अलावा इनको dearness allowance, house rent, medical allowance और अदर अलाउंस भी मिलता है। तो इस प्रकार से देखेंगे तो वर्तमान में इनका अड़तालीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच सैलरी हो जाती है, ठीक है, पर मंथ। तो काफ़ी अच्छा सैलरी के मामले में भी ये काफ़ी अच्छा है और वर्क के मामले में भी काफ़ी अच्छा जॉब है। ईएसआई से ये काफ़ी शांतिपूर्ण जॉब है, क्योंकि ईएसआई जो है वो चेक पोस्ट पर रहते हैं और व्हीकल के जितने भी इन्फोर्समेंट का काम होता है, ओवरलोडिंग वगैरह सब चेक करते हैं, लेकिन इनका काम टेक्निकल सपोर्ट होता है। तो टेक्निकल सपोर्ट के कारण क्या होता है, इनका काम जो है काफ़ी शांतिपूर्ण होता है, ठीक है। और शांतिपूर्ण काम होने के कारण अगर आप चाहते हैं कि शांतिपूर्ण जॉब करें तो ये पद आपके लिए काफ़ी बेहतर हो सकता है। और साथ ही सैलरी का भी काफ़ी अच्छा खासा सैलरी भी मिलता है, लगभग अड़तालीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार के बीच वर्तमान में इनकी सैलरी होती है। तो ये काफ़ी अच्छा खासा सैलरी है। अब हम लोग जान लेते हैं इनके प्रमोशन के बारे में। तो MVI का प्रमोशन जो होता है वो एडीटीओ के पद पर होता है, ठीक है। MVI को प्रमोट करके फर्स्ट प्रमोशन जो होता है वो डायरेक्ट एडीटीओ बनाए जाते हैं। एडीटीओ का मतलब होता है एडिशनल डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर, ठीक है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर जो अभी हाल ही में आप bpsc का जो वैकेंसी आया है उसमें देख रहे होंगे कि एडीटीओ की बहाली निकली है, ठीक है। तो एडीटीओ पर प्रमोशन जो होता है वो किस तरह से होता है, एडीटीओ का जो पद है वो डायरेक्ट भरा जाता है पचास प्रतिशत, डायरेक्ट मतलब bpsc वैकेंसी के द्वारा पचास प्रतिशत पद को भरा जाता है और पचास प्रतिशत पद को एडीटीओ के पचास प्रतिशत पद को प्रमोशन से भरा जाता है, ठीक है। इस पचास प्रतिशत प्रमोशन का जो पद है उसमें तीस परसेंट प्रमोशन MVI को मिलता है। MVI के जितने भी कैडर्स के लोग हैं उनको 30 परसेंट लोगों को प्रमोट करके एडीटीओ बनाया जाता है। मतलब जैसे अगर 100 पद है तो उसमें से 30 पद रिजर्व हो जाते हैं MVI कैटेगरी के लिए और 20 पद रिजर्व हो जाते हैं ईएसआई कैडर के लिए। तो 20 प्रतिशत ईएसआई कैडर वाले को मिलता है प्रमोशन में भागीदारी और 30 परसेंट मिलता है MVI कैडर वाले को। तो इस प्रकार से देखा जाए तो फर्स्ट प्रमोशन एडीटीओ के रूप में होता है, जबकि ईएसआई का आप देखेंगे तो ईएसआई का फर्स्ट प्रमोशन एडीटीओ नहीं होता है, वो इंस्पेक्टर ग्रेड में होता है, ठीक है, इंस्पेक्टर के रूप में होता है। तो MVI डायरेक्ट आ जाते हैं एडीटीओ, लगभग इनको 10 से 12 साल लग जाता है एडीटीओ बनने में। एडीटीओ के बाद दूसरा प्रमोशन आपका डीटीओ के रूप में होता है, डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर के रूप में, ठीक है। इसमें भी काफ़ी लंबा समय लग जाता है, लगभग 10 साल के आसपास में इसमें भी लग जाता है। और उसके बाद आपका तीसरा प्रमोशन जो होता है वो आरटीओ के रूप में होता है, जिसको रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर कहते हैं, ठीक है, रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर कहते हैं। तो इस प्रकार प्रमोशन के एक अच्छा खासा स्कोप है, आप एक प्रमोशन के बाद ही पदाधिकारी बन जाएंगे और काफ़ी अच्छा खासा स्कोप है प्रमोशन का। तो प्रमोशन के लिहाज से भी MVI का पद जो है वो काफ़ी अच्छा पद माना जाता है। अब हम लोग दोस्तों, अगर आप MVI के बारे में आप पूरी तरह सभी तथ्यों को आप समझ गए होंगे। अगर आप MVI के बारे में कोई भी डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसको बताऊंगा आप लोग को। अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेट रूप से सब्सक्राइब कर लें और ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।